ये मेरी खडू सास में पताने कौन सा जमाने की बात करती रहती हैं ये खर्चा मत कर, वो खर्चा मत कर देख मुझे तेरा ने बेफालतू की फिजूर कर्ची करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो क्या मैं अपनी मरमर जी का कुछ भी नहीं कर सकती आखिर यह मेरा भी घर है, तेरा घर है इसलिए बोल रही हूँ, जितने चादर हो उतने पैर पर सारने चाहिए अरे बेफाल तु क्या गूमना फिरना, इदर उदर पार्टियों में खर्च करना, कभी हिसाब लगा कर देखा है कितने पैसे तुने बेवज़ा उड़ा दिये, आपको सब ये बेवज़ा लगता है अरे मैंने दो-चार पार्टिया कर ली, तो कौन सास मन तूट पड़ा, बस बहुत हो गया, अब मैं और नहीं रह सकती इस गर में जारी हूँ अपने गर, खूब जोड़ो पैसे और मेरे पती भी, इनके पास तो मेरे लिए कभी टाइम है नहीं हाँ हेलो abs Kung हाँ जल्दी भलो मैं मीटिंग में हूँ आप तो में से मीटिंग में ही रहना, जारी हूँ अपने गर ठीक है ठीक है? तो ठीक है, जारी हूँ मैं हेलो माने लोकडाउन में इनकी तंखाद ही रह गी है तो इसमें मेरी कलती है मैं कहां से खर्चे कम करूँ अपने मैं खर्चे कम कर लू अरे अपने कमाई करने बढ़ाते करूना वाइरस या कोविड-19 से आज पूरा देश लड़ रहा है पर याद रहे हमें बीमारी से लड़ना है बीमार से नहीं अरे पूराना मानो तो पूराना की एक बात कहनी थी आपसे अरे एक क्या आप दो बार बताओ अब देखो बेंजा पूराना मेरी बेटी है लेकिन आपकी बहु भी है और मुझसे ज़्यादा आपका उस परहक है अब भेंजी आपसे क्या छूपाना अच्छा उसकी बहुत बड़ी तेज निकली एक मिनट रुपना अरे प्रिया देखे बेटा दर्वाजे पे कौन है हाँ ममी अरे बेटा तू अच्छे चल मैं बाद में बात करते हूँ उदर से ठीक है अकेले आईए बेटा जमाई बापसाथ नहीं आए नहीं मैं अकेले ही आई हूँ और मुझे नहीं रहना उस गर में अब बात क्या हो गई बात बताएगी मेरे साथ में जीना अराम कर रखा है मेरा कुछ भी नहीं करने देती मुझे अपनी मनमर्जी का उस गर में ना मेरा सांस लेना दुरबर हो गया है अब मुझे नहीं रहना उस गर में भावी चाय बना दो मेरे लिए दीदी बना लो और साथ में हुम्याद पापजी की भी चाय बना देना क्या हाँ मुमी जी गर पूजा कर ली होगी मैं चाय बनाऊंगी हाँ अब तो आप इसी घर में रहोगी ना तो अब मैं मान थोड़ी हो जब के खादिरदारी होएगी अब आप भी इस घर की सगस्य हैं काम तो करना पड़ेगा अब अकेले थोड़ी करूँगी सारा सुबह का खाना मैं बनाऊंगी तो रात का आप ज़ाड़ू पोचा मैं करूँगी तो इस घर के सारे कपड़े आप धोगे समझ गे? अब घर में में मेंबर बढ़ा है तो काम भी तो बढ़ गया? अब मैं अकेले थोड़ी करूँगी सारा काम मिल बाट के करना पड़ेगा? हाँ और जल्दी सक चाय बना दो और साथ में ममी जी के लिए नास तभीत बना देना उनको दवाई लेनी होती है ठीक है चार अजार इसके होगे देज़ डिजार का वह आ जाएगा यह इतना हो जाएगा यह इसका हो जाएगा ममी मुझे पैसे चाहिए पैसे? कितने चाहिए? यह कुछ तीन-चार अजार रुपे मुझे बजार से मेकप का समाल लाना है आपको पता है मैं गुछ से में कुछ नहीं लेकर आई अपने साथ तो तीन-चार अजार रुपे का समाल लेकर आएगी आप तो ऐसे रियक्ट कर रहे हो जैसे मैंने तीस-चालिस-जार रुपे मांग ली हो लाओ जल्दी दो अच्छा अभी देती हूँ ये किसलिए दे रहे हो प्रिया वो पूनम को मेकप का समान लेना था बिटा इसलिए मेकप के समान के लिए इतने रुपे क्या ज़रत है मेकप की किसको दिखाओगी अज जिसके लिए सजना सवारना चाहिए उस पती के घर का तो छोड़ कर आ गई आप कोई ज़रत ने इतना खर्चा करनेगी भाबी ये क्या कहरी हो आप साही कहरी हूँ कोई जूट नहीं कहरी या कोई पैसो का पेड़ नहीं लगा जब बेफालतू के खर्चे पूरे होंगे तुमारे मम्या आप कुछ बोलती की नहीं हो बेटा मैं क्या बोलू ये क्या बोलेंगी इस गर को समालने की जिम्मेदारी मेरी है मुझे समालना इस गर को अगर फालतू के खर्चे करेंगे तो बाकी घर के खर्च कैसे पूरे होंगे तेरा घर है इसलिए बोल रही हूँ जितने चादर हो तुने पैर पर सारने चाहिए अरे बेफाल तु क्या गूमना फिरना इदर उदर पार्टियों में खर्च करना कभी हिसाब लगा कर देखा है कितने पैसे तुने बेवज़ा उड़ा दिये अरे बेटा जब तु अपना गर छोड़ कर आई थी ना यहाँ पर उसी दिन तुरी सास का फोन आ गया था अब भेंजी आपसे क्या छुपाना लोगडाउन में बेटे की तंखाद ही रह गई है इसके साथ के लड़कों को तो निकाल भी दिया इसको कम से कम रखा तो हुआ है अब भेंजी तंखादी हो तो हो गई लेकिन पुनम के खर्चे कम नहीं हो रही मैंने उसको कई बार समझाने की कोशिश करी बेटा इतने खर्चे मत किया कर लेकिन वो सुनने को तयार ही नहीं है अब बेटे को भी चार-चार जनों का काम मिला हुआ उफिस में अब घर में उसकी टेंशन रहती है और घर आके ये लड़ाई करती है अब भेंजी आप इस समझा सकते हो उसको आप इस घर को तूटने से बचा सकते हो अब देखो सुबह-सुबह लड़कर चली गई मुझसे आ रही है आपके घर समझाना भेंजी उसे ठीक है जी अच्छा भेंजी कैसे समझाओ इस लड़की को इसको तो प्रिया ही समझा सकती है अच्छे से प्रिया प्रिया बेटा इधर आना और उन्हें मुझे सारी बात बताई थी आप सही कह रही हो मेरी सास यही तो समझाना चाहती थी मुझे लेकिन मैंने उनकी एक भी नहीं सुनी भावी आज आपने मेरी आखे खोल दी मैंने घर छोड़ कर बहुत बड़ी गलती कर दी अब मैं किस मुझे माफि मांगू अपने सास से वो तो मुझे कभी माफ नहीं करेंगी तुम माफि मांग कर तो देख वो तुझे जरूर माफ कर देंगी दीदी ये सब हमने नाटक किया था आपके साथ ताकि आपको सबक मिल सके और अपनी गलती का एहसास हो सके कुछ खर्च हम चाकर भी कम नहीं कर सकते पर फिजूल खर्च जरूर कम कर सकते हैं याद रखिए बुरे वक्त में पैसा भी काम आता है